दोस्तों हिंदू धर्म में दिवाली का विशे स्थान है और इस दोरान लोग लेसमीजी और कि पूझा करते हैं इनकी पूझा। करके भी अपने घर के लिए सुक और समर्दी मांगते हैं और इस दोरान में बहुत ही सतर्क रहकर पूजा करते हैं आज अब आपको दिवाली की पूजा में कौन सी बारा चीज़े सामिल करने से घर में हमेशा लक्षमी जी का वास रहता है इसके बारे में बताने जा रहे हैं दिपावली के लिए सामाने पूजा समगरी और दिपक परसाथ कुमकुम फन और फूल सामिल किया जाता है लेकिन इसके अलावा बारा चीज़े ऐसी भी हैं जिसे दिवाली की पूजा में सामिल करना चाहिए तो आए जानते हैं उन बारा चीज़ों के बारे में पहली दिवाली पर लक्षमी पूजा में मिठाई के साथ ही घर में बनी खीर भी रखनी चाहिए, सास्त्रों के अनुसार खीर लक्षमी जी का प्रिय वेंजन है, इसलिए प्रसाद के रूप में खीर अवश्य रखनी चाहिए, दूसरी चीज है बंदरवार, पीपल और असोग के न आपके घर में प्रवेश करते हैं, तीसरी चीज है मालक्षमी का एक रूप गजलक्षमी, जी हां दोस्तों, मालक्षमी का एक रूप गजलक्षमी भी है, और इस रूप में वह एरावत हाती पर सवार दिखाई देती है, लक्षमी के एरावत हाती की प्रियक हात सामगरी ग कोडी। पूझा की थाली में पीली कोडी रखने से बहुत अधिक लाब मिलता है। पीली कोडी में ने कि प्रमपराफ बिवर्णे समय से चली आ रही है। यह पीवी कोडियां धन और श्री यानि हिस मैं प्रतिक है। पूझा के बाद इनको पने तानी लक्षमी की करपा सजय आप पर और आपके घर पर आपके परिवार पर आपके वेफशाय पर बनी रहती है पांच में चीज है पान दिवाली की पूजा के लिए पान बहुत ही सुब माने जाता है और अत्यन्थ ही जरूरी भी है पान खाने पर जिस प्रकार हमारे पेट की सुद्धी होती है पाचन तंत्र को मदद मिलती है ठेक उसी प्रकार से पूजा में इसे सामिल करने से या पूजा में इसको पूजा में सामने रखने पर घर की सुद्धी होती है और घर का माहुल भी सकारात्मक और पवित्र बनता ह यानि जवेरा का पोख्रा पुरानी मानता है कि दिवाली पर जवेरा का पोख्रा रखने से घर में विर्दी होती है, सबी देवी देवताओं के साथ ही माता अनपूर्णा की किरपा भी आपको प्राफ्ट होती है, और लक्षमी किरपा से घर में किसी भी तरह के अनाज की कभ और पश्चिव चारों दिशाओं को दरसाती है साथ ये चार बुजाएं ब्रम्चार एग्रेस्त वान प्रस्त आसरम का भी प्रतीक मानी गई है स्वास्तिक जिस घर में भी बनाया होता है वह आठ बजे तक पूजा में इस स्वास्तिक को तलक लगाया जाता है ताकि स्वास् कि चक्र होता है और इस ठान पर तलक लगाने से मन की इका गर्था बरती है नोवी चीज है चावल का काफी अधिक महित्만 पताया गया है चावल को अक्षत कहा जाता है यानि यहीं नहीं इस वजय से चावल को पूनता का प्रतीक भी माना जाता दार्मिकारियों में Čफार का एक दाने के रूप में, इसको उप्योग में लाए जाता है। पूजा में चावल रखने के समद्द, एक मानद यह है कि हमारे घर का कोई भी यह काला दाग नहीं लगने, देता है यानि कि समाज में हमारी पत्षटा को बढ़ाता है। लेकिन इस मिशह में एक बात का ध्यार रखना चाहिए कि जो भी चावल आप अपने घर में पूजा के समय इस्तमाल कर रहे हैं उन चावल को हमेशा आपको ये चेक कर लेना है कि वह तूटे फूटे या खंडित ना हो साफ सुत्रे चावल आपको इस्तमाल करने चाहिए और स इस से मस्तक पर तिलक लगाया जाता है दोस्तों दस्वें चीज है चीनी या गुड जी हां दोस्तों यह भी दिवाली के लिए सुब समगरी है लक्षमी पूजन के बाद यह बताया जाता है कि गुड या चीनी का दाम करने से धन्मे विर्दी होती है घर परिवार में लाल कच्चा धागा ये लाल और कच्चे धागे को मिला करके रूई बनाई जाती है ये लाल कच्चा धागा मिलकर बनता है इसलिए ये एक संगठन और सक्ति का प्रतिक है इसे पूजा के समय कलाई पर बादा जाता है यदि आपको लाल कच्चा धागा नहीं मिलता है तो और आप उसका इस्तमाल भी कर सकते हैं। इस धागे को रक्षा शूत्र कहा जाता है। इसके प्रवाव से हम कई प्रकार की परिशानियों से बच सकते हैं। बारवी चीज है रंगोली। यहां दोस्तों लक्षमी पूजा के स्थान, प्रवेश द्वार और आगन में रंगों से धार्मिक चिन, स्वास्तिक, कुलपती, आदि से रंगोली बनाई जाती है। ऐसा माना जाता है कि देवी लक्षमी रंगोली की और जल्दी से आकर्सित हो इसी भी सुब मुरत में इस्तवाल कर सकते हैं और इस सुब कार्णे में या सुब समय पर इस्तवाल करने से आपके घर में, आपके जीवन में हमेशा लक्षमी का वास रहता है। दोस्तों आज की वीडियो में किवले इतना ही, कल फिर आप सम्भला काते होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक रिद्र में जाते हैं धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जै मालक्स में, जै मातादी या पिर जै बजरंग बली